Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Homemade milkcake की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए चलते हैं रेसिपी बनाने की तरफ। milkcake बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दूध की मलाई से घी निकालने के बाद जो wastage बचता है, जिसे हम मावा भी बोलते हैं, वो लिया है। लोग अक्सर दूध की मलाई से घी निकालने के बाद इस wastage को फेंक देते हैं, बट हम इस wastage का या मावे का अच्छा यूज़ करेंगे और इसकी बहुत ही शानदार मिठाई बनाएंगे। जितनी क्वांटिटी में हमारा wastage निकलता है, हमें उतनी ही क्वांटिटी में दूध लेना होता है। ये दूध मैंने रूम टेम्परेचर पर लिया है, ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा ना ही गर्म, ये उबला हुआ दूध है। एक टेबल स्पून milk powder लिया है। यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ बादाम, जिसमें मैंने एक बादाम के दो पीस कर लिए हैं, कुछ इस तरह से। ये wastage लगभग पंद्रह दिन की दूध की मलाई का निकला हुआ है। इससे लगभग आठ से दस पीस मिठाई के बनकर रेडी होंगे। तो आइए अब हम मिठाई बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर एक एल्यूमिनियम की कढ़ाई ली है, जिसको मैंने गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है। हम कढ़ाई को बहुत अच्छे से गर्म करेंगे और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दूध। इस दूध को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, क्योंकि ये ऑलरेडी बॉईल किया हुआ दूध है। हम इसमें सिर्फ एक बॉईल आने तक इसको उबालेंगे। जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाता है, हम इसके अंदर डालेंगे ये wastage, जिसे हम मावा भी बोल सकते हैं। अब हम धीरे-धीरे करके सारे मावे को इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। ये देखिए, मैंने सारा मावा जो है कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। अब हमें गैस का फ्लेम मीडियम करना है और मीडियम फ्लेम पर इसे लगभग दस मिनट तक पकाना है। हमें इसे बहुत अच्छे से हिलाना है, इसमें किसी तरह की कोई गुठली नहीं होनी चाहिए। दस मिनट बाद आप देखेंगे कि एक बहुत ही अच्छा सा मिक्सचर रेडी हो जाएगा और इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो जाएगा और काफ़ी स्मूथ हो जाएगा ये। ये देखिए, इसका कलर हल्का सा चेंज हो चुका है और इसे पकते हुए लगभग दस मिनट हो चुके हैं। अब हम एक बार और इसे अच्छे से हिला लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे milk powder. ये एक टेबल स्पून milk powder है। अब हमें इसे भी बहुत अच्छे से हिलाना है। हमें milk powder एक टेबल स्पून ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। ज़्यादा milk powder होने से हमारी मिठाई जो है वो हार्ड बन सकती है, इसलिए हमें एक टेबल स्पून ही milk powder डालना है। आप गलती से भी डेढ़ टेबल स्पून ना डालें, वरना हमारी मिठाई जो है वो काफ़ी हार्ड हो जाएगी।
इसे भी हमें बहुत अच्छे से हिलाना है, इसमें किसी तरह की कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए। अब सबसे लास्ट में डाल रही हूँ मैं ये Sugar, लगभग चार टेबल स्पून Sugar डालूँगी मैं इसमें। बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मिनिमम चार टेबल स्पून Sugar तो हमें इसमें लगेगी ही लगेगी। हाईएस्ट चार से छः टेबल स्पून, इससे ज़्यादा नहीं लगेगी। अब हमें इसे भी बहुत अच्छे से लगभग पाँच मिनट तक हिलाना है Sugar डालने के बाद। ये देखिए हमारा मिक्सचर जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे ये एक इलायची का पाउडर। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। देखिए हमारी मिठाई कितने कम टाइम में और कितने कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनकर रेडी हो गई है। मैंने यहाँ पर एक प्लेट ली है जिसको मैंने घी से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब इसके अंदर मैं ये सारा मिक्सचर डाल दूंगी इस तरह से चम्मच की हेल्प से। अब इस मिक्सचर को अच्छे से प्लेट में फैलाना है और थोड़ा मोटा-मोटा शेप देना है, जिस तरह से मार्केट में मावे के पीस होते हैं। मैंने यहाँ पर स्क्वायर शेप दिया है, आप जो चाहें वो शेप दे सकते हैं। हमें इससे साथ के साथ ही पीसेस में कट करना होता है, वरना फ्रिज में रखने के बाद ये हार्ड हो जाता है और अच्छे से पीसेस कट नहीं हो पाते हैं। देखिए मैंने सारी मिठाई को इस तरह से स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। अब सबसे लास्ट में हम इसे बादाम से डेकोरेट करेंगे ताकि हमारी मिठाई जो है वो काफ़ी सुंदर लगे। ये देखिए हमें इस तरह से हमारी मिठाई को डेकोरेट करना है। आप चाहे तो पिस्ता, काजू किसी के भी हेल्प से इसे डेकोरेट कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर बादाम से किया है। अब हम इसे लगभग एक घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे, उसके बाद इसे खाएंगे। आप चाहें तो इसे अभी भी खा सकते हैं, बट फ्रिज में रखने के बाद ये अच्छे से सेट हो जाएगी और भी ज़्यादा अच्छी लगेगी। आपने देखा कि हमने कितने कम टाइम में और कितने कम इंग्रेडिएंट के साथ मार्केट जैसा milkcake बनाकर रेडी किया है। ये देखने में ही नहीं बल्कि खाने में भी बिल्कुल मार्केट के milkcake जैसा लगता है। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। And please don't forget to like, comment, share and subscribe my channel and press the bell icon. Thank you.